नमस्कान मित्रों स्वागत है आपका हमारे चनल जिग्या सपर मित्रों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं क्या बताने जा रहा हूं क्या मैं इस मंबत्ती के बारे मताने जा रहा हूं वसे आप लोग कोई बाते अलग लगते हूं न क्यों क्योंकि आप हमारे वीडियो कर शीर्षक पढ़के यहां आए हैं लेकिन फिर भी भूमी का बाधना बनता है दोस्तों है ना तो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कोई भी रॉष्णी वगेर आपने देख्योंगी चाहे मंबत्ती की लाइट हो चाहें ट्यूब लाइट हो क्या देखा होगा आपने दोस्तों कि इनके आसपास छोटे-छोटे पतंगे कीट पतंगे मन रहाते हैं इनके आसपास है ना जहां रॉष्णी होती उसके आसपास कीड वहोफोफोफों, अम्टेश के जिर्ण बसह के पूसम के वासुआ करफ हैiltr कियों बुद्धार कि रिर्ण करफ नहीं परवाना जाले मरने लिए यह मैं आज को आज बताने वाना हूँ हमाई चैनल को सब्सक्राइब यह रोप रही है क्योंकि ऐसी जानकारी और इस तरह है कि हमाई धनिक जीवन से जूड़ी जानकारी हम देते रहे हैं कि दोसों कि दो बाते हैं पहली बात यह कि यह जो आते हैं कि रोश्नी की तरफ यह केवल नर कीट पतंगे होते हैं मादा नहीं आती पहली बात कि दूसरी बात ये कि ये बिचारे एक लालच में आते हैं कि इस लालच में आते हैं दोस्तों जो मादा पतंगे कीट पतंगे होते ही हैं उनके शरीर से एक विशेश प्रकार का विक्रण निकलता है मतलब तरंगे समझिये से साधारन शब्दों में विक्रण का मतलब भी होता है तो ये विक्रण आकर्शित करता है नर पतंगों को वो इस विक्रण को सूं कर या इसका एहसास और तरीके से करके जो उनकी इंद्रियां होती है उसे ग्रहन करने के लिए वो इसकी ओर आकर्शित होते हैं और वो मादा के पास जाते हैं ये प्रकेपिर नियम बनाया है ताकि आगे उनके परिवार बढ़े लेकिन ये विक्रन जो होता है जो मादा की शरीर से मादा की पतंगे की शरीर से निकलता है इस से मिलता जुलता विक्रन प्रकाश से भी निकलता है जो प्रकाश की जलती है कोई ट्यूब या मुंबत्ती या दिया या कुछ भी ऐसी चीज़ चाहे उसमें law हो चाहे वो सीधे अपना बत्ती या इलेक्रिसिटी या नहीं विद्धूस से चल रही हो उसमें भी उस विक्रण जैसा विक्रण होता है अगर आप ध्यान से देखें दोस्तों ध्यान से देखिएगा कभी गौर करिएगा आप एक बल्ब जलाईए और एक ट्यूब आपके घर के बाहर अगर है और बशाथ के देना तो इस देखने का सबसे अच्छा मौका है तो आप पाएंगे इसके पास अलग तरह के कीट पतंगे आ रहे हैं और इस ट्यूब लाइट के पास अलगता रहे हैं वहीं एक मंबत्ती जलादी ये तो अलगता रहे हैं क्योंकि इनका विक्रण जो होता है वो अलग-अलग मादा के विक्रण से समानता रखता है तो ट्यूब के पास इकटे होने वाले कीड़े वही नहीं होते हैं, जो बल्ब के पास इकटे होते हैं, बल्ब के पास इकटे होने वाले वही नहीं होते हैं, जो मुंबत्ती के पास होते हैं, इसमें कुछ समान हो सकते हैं, लेकिन पर अधिक तर एक बड़ा वर्ग जो होता ह इनका वो अलग अलग प्रकाश रोतों पे ना कि वह प्रकाश रोतों पे बलगी प्रकाश रोतों के रंग भी निर्वर करता कि उससे विक्रण का इस तरह प्रकार बदल जाता लाल ड्यूलाइट, नीली ड्यूलाइट, पिली ड्यूलाइट, मंबत्ती या किदी और तरीके की तो जैसी होगी और जैसा वो विकरेंट छोड़ रही होगी और जिस प्रजाती के मादा से मिल रहा होगा कि पतंगी वैसा उसको आकर्शन होगा वह सोचा है मादा रहे पर वहां तो आग लगी कि ट्यूब है तो फिर भी बज जाता है पतंगी लेकिन मौंबत्ती में तो बिचारे जह जाते हैं मादा की चाहत में जीवन को खो देते हैं और इसी बात पर शायरों बहुत कुछ लेगा हम भी आपको ऐसी बहुत कुछ यह मार चैनल, नाम है जी कैसा, फिप में लेकिए, नाम श्रीट